जय श्री रादे कृष्णा जी आज हमने बनाई है ये पापड मंगोडी की गढ़े बिलकुल राजस्थाने स्टाइल में अगर सालासर धाम जाएं तो महाँ पे खाने के लिए ये जरूर मिलती है किसी भी ढाबे पे जाएंगे हमें ये खाने को मिलेगी खान में बड़ी टे आज हम बनाएंगे राजस्थान की स्टाइल में कड़ी उसके लिए मैंने ये एक पाप्र लिया है इसको छोटी टुक्रों में तोड़ लेंगे थोड़ी सी मैंने ये मगोडी लिया है देड़ दो टेबल स्टूर के आज पास तही में आदा चोटी चमच अलबी एक चोटी अच्छे से मिला लेंगे पापट मंगोरी की कड़ी में हमने दो टेबल स्पून उपर तक भरके लेशन डाला है तदी में लंप्स बिलकुर ने रहने चाहिए हमने इसको अच्छे से अच्छी तरीके से बिलो लिया है तो इसमें हम गी डालेंगे ये मैंने जी गरम हो गया अजवायल, मेथी, सर्सूम और जीरा ये चारों चीचे और मेची डालेंगे तोड़ी से एक चुटकी हींग डालेंगे थोड़ा सा करी पता डालेंगे अधरब एक इच बार्व कटावा अधरब को तोड़ा सा बोल लेंगे तोड़ा सा इसे एक लवाना है नहीं तो अधरब पड़वी हो जाती है और ये बती होई अधी मिर्च के एक मिर्च के चार पिसी स्वड़ी है आपने मंगोडी वैसे तो हमने बूल के रखी हुई है ये मंगोडी इसमें डाल देंगे बस जड़ा सा ही सेख लगाएंगे हम बूल्यों इसमें मंगोडी को जाता बूलेंगे तो जल जाएगी और इसमें वह मसला ये जाएट करेंगे ताकि ये फटरने ना पाएगे गड़ी में उबाल आ गया ये पापड़ा एड़ करतेंगे स्लो गैस करके इसको दस मिनट उबलने लेंगे ये कड़ी हमारी बन के तियार हो गई है इसमें पापड और बड़ी हमने डाले हैं तो इसमें अमने बेशन थोड़ा सा ही डाला था हो जाएदा बेशन की इस कड़ी में जूट पनी होती क्योंकि पापड़ और मंगोडी इस बाउड में निकालेंगे ये करमा गरम कड़ी को बाउड में डालेंगे थोड़ा सा धनिया डाल के मिला देंगे जैस भी हमने थोड़ा सा घी गरम होना रख दिया है इस घी में हम ये एक लाल मिर्च और ये एक तेजपता डाल देंगे गैस बन चटटेंगे इस घी में करि कड़ी का टेस्टी बदल जाएगा थोड़ा सा उपर से दर हरा धन्या तुबाराते डाल देंगे उपर से डले हुए हरे धन्या की तो खुश्बूही अलग से आएगी यह हमारी कड़ी बिल्कुल क्यार हो गई है राजस्फार्नी स्टाइल ले गोड़ी पापड़ की कड़ी अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो आप इसे लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए फिर मिलते हैं किसी लए अंदाज में देखने के लिए धन्यवाद